नमस्कार आदा प्रणाम स्वागत है आप सभी का विहार अड़ा में कैसे हैं आप सभी आशाक करती हूं सभी लोग अच्छे होंगे और उत्साहित भी होंगे क्योंकि हाला की जादा उत्साहित रहना बहुत जरूरी है क्यूंकि अब जल्दी ही नूटिफिकेशन आने वाला है और हम धेर सारे प्रशन करें खूं मजबूती के साथ और रोज 25 से कम प्रशन नहीं करेंगे थोड़ा जल्दी जल्दी प्रशन किया करेंगे हम लोग बहु हजार प्रशनों का संकलन पूरा कर चुके हों तो मेरा ये टारगेट है आज आपकी 9-11 मेरतन भी है तो भूलना नहीं है किसी भी बच्चे को आपने भी क्वालिफाई कर लिया बहुत बढ़िया प्रणाम नमस्कार आदाव मारकंडे जूली विनय शालू मंजय सोनिका त्रि बहुत सारे बालक हमारे आ गए हैं और बाकी जो आ रहे हैं धीरे-धीरे है ना दुपहर के समय नीन तो बहुत भयानक आती होगी आप लोगों को मैं समझ पा रहे हूं कि नीन से उपर उठके हम लोगों को काम करना है तभी यह हो पाएगा दिख विजया मर्जीत पूर्ण लेशन आजाएगा अपने आप एप पर ठीक है आपको पता चल्ज जाएगा कि खुंडा खीर यह कि अ give चिंता मत करिये बसदस्तार का इंतजार गरिये बसतार हो जाएगा है ऐंडनलोड करना और बिलकुल करना होगा फयकि hydraul और अ pain चलिए बहुत बढ़िया शालू, गुड आफ्टरून, गुड आफ्टरून, अच्छा, कन्फर्मेशन के लिए रिशिकेश, बहुत बढ़िया, चलिए अच्छी बात है, शुक्रिया सूरुची, धन्यवाद, नमस्ते, थैंक्यू, थैंक्यू, मारकंडेजी, थैंक्यू, ध सीधा, बात्चीज जादा नहीं करेंगे, सीधा प्रशन पर आएंगे, ठीक है, बाकी तो सब आपको पता ही है, बाकी मुझे कहने की जरूरत नहीं है, आप लोग समझदार हैं, काफी समझदार बालक हैं आप लोग, चलिए, तो शुरू कर लेते हैं, क्लास को पहला लेकिन फिर भी कोशिश करूँगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ग, म, स, य, बताईए जल्दी से क्या होगा, शुक्रिया, रवी, धन्यवाद, जल्दी से बताईए, बहुत बढ़ी, हाँ, आज जी उतिया वरत है, तो जिन लोगों ने वरत रखा हैं, उन सभी को काम नाए, बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा, सुभाश, इसे किस पैक में कनवर्ट करूँ, कनवर्ट करने के बजाए आप तयारी करिये, नशुन द रहिए, आगे फिर वेकेंसी जाने वाली है, ना,иком टो आप तयारी करिये, चलिए बताईए जल्दी से क्या होगा, च कुल जा जारे अपने मांदिरवा जा जारे अपने मांदिरवा सुन पावे बुरी सास ननन दिया अपने मांदिरवा बिलकुल एकदम सही याद दिलाया बताईए जल्दी से क्या होगा फटा फट से क्या हो जाएगा बी बहुत बढ़िया चटनी जी एंड में बताऊंगी अभी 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 यहां दियान दीजे सभी लोग वागाभीन पलासी का वादी स्वर हो जाएगा मा वादी स्वर क्या हो जाएगा म और समवादी स्वर क्या हो जाएगा सा अब इससे आप लोग एक अंदाजा लगा पा रहे हैं आपको इससे समझ में आ रहा होगा कि ये जो राग है इसमें वादी स्वर उत्तरांग से है कहां से है उत्तरांग से है हाला कि इसको अपवाद राग के रूप में जाना जाता है, उत्तर अंगवादी राग नहीं है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, हाँ, काहे करत मोसे, बिलकुल, बिलकुल, सही कहा प्रिया, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, भी, म, ठीक है, म, इसका सही उत्तर होगा, अगले प्रश्न का उत्तर सभी लोग देंगे, प्रश्न है रागभीम पलासी की जाती क्या है, रागभीम पलासी की जाती क्या है, शाडव संपून, और रव संपून, संपून, संपून या इन में से कोई नहीं, जल्दी से बताइए क्या होगा, फटा फट से बताइए क्या होगा, अविनाश ऐसा कैसे हो सकता है अब एक बार फिर से अच्छे से चेक करिए हो सकता है आपने गलत चीजे डाली हूँ जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा फटा फट से बताईए राग भीम पलासी की जाती क्या है शाडव संपून, औरव संपून, संपून, संपून या इन में से कोई नहीं जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा फटा फट से उत्तर दीजे सभी लोग हम सभी को मालूम है कि इसकी आरोह क्या है सा आरोह में कैसे आता है ठीक है इसमें रे और धा वर्जित होते हैं आरोह में और अवरोह में सारे स्वर होते हैं इसका मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब कि इसकी आरोह में पांच स्वर लग रहे हैं अवरोह में साथ स्वर लगते हैं तो जाती क्या हो जाएगी आउडव और संपून जाती क्या हो जाएगी इसकी आउडव संपून ठीक है चलिए अगले प्रशन पर आते हैं बिल्कुल सही बिल्कुल एकदम ठीक अगला प्रशन बताएगे क्या होगा रागभीम पलासी का गायन समय क्या है रागभीम पलासी का मुहे गरवा लगा ले फटा-फट से बताये क्या हो जायेगा राघ भीम पलासी का गायन समय क्या हो जाएगा फटा-फट से सब भी लोग उत्तर देंगे क्या होगा राग भीम पलासी का गायन समय क्या हो जाएगा? दिन का तीसरा प्रहर क्या हो जाएगा दिन का तीसरा प्रहर ठीक है? अच्छा, दिन का तीसरा प्रहर अब एक बात बताईए दिन का तीसरा प्रहर इसका मतलब क्या हो जाएगा? हमें पता है दिन के बारा बजे से रात्री के बारा बजे तक पूर्वार्ध होता है दिन का ठीक है और रात्री के बारा बजे से दिन के बारा बजे तक क्या होता है उत्तरार्ध होता है अब एक बात बताईए मैंने आप लोगों को बताया था, जो उत्तरांग वादी राग होते हैं, वे सामान्य तौर पर क्या होता है? वो दिन के उत्तरंग में गाय जाते हैं, किस में? उत्तरंग में गाय जाते हैं, ये मैंने आप लोगों को नियम बताया था, ठीक है? लेकिन अब जब आप इसे दे राग्भीमपलासी को तो आप एक चीज ध्यान रखिए कि हम ने बता है II का वादी स्वर म है मर मा अबकिया है उत्तरांग है इसका मतलब यह क्या है? यह अपवाद राग है, राग भीम पलासी, कैसा राग है? अपवाद राग है, इस पे नियम लागू नहीं हो रहे हैं दोनों, ठीक है? तो यह क्या हो जाएगा? यह आपका अपवाद राग हो जाएगा, ठीक है? चलिए, अगला, राग भीम पलासी क थाट से संबंधित है, जल्दी से बताईए क्या होगा, सविता सारे confusion, बच्चे सब के सवाल सुनूगी, लेकिन पहले पढ़ना है, ठीक है, पहले हम लोग अच्छे से प्रशन करेंगे, उसके बाद end में आप लोगों के सब के सवाल लूगी, ठीक है, चलिए, बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजे, राग भीम पलासी का थाट, काफी, खमाज, तोड़ी, मारवा, इन में से कोई नहीं, क्या होगा, जल्दी से बताईए, कौन सा थाट हो जाएगा, राग भीम पलासी किस थाट से संबन्धी है, बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा, क्या होगा, काफी या खमाज, बहुत बढ़िया, मैं देख रही हूँ, आप लोग उत्तर तो दे रहे हैं, फटा फट से, वा, बिल्कुल सही बात, क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा, काफी थाट, और हमें पता है, काफी थाट में गः और नी कोमल होते हैं, और बाकी स्वर शुद्ध होते हैं, अच्छा भीम पलासी के बारे में एक बात और बताती हूं, बहुत सारे लोग भीम पलासी में क्या करते हैं, शुद्धनी का अल्प प्रयोग करते हैं बिल्कुल, लेकिन हर कोई नहीं करता, ये हर कोई कर भी नहीं पाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, अन्यस्वर्शु अगला प्रशन, राग भीम पलासी में अगर शुद्धनी का प्रयोग किया जाए, तो किस राग के छाया आजाती है, इसको प्रयोग करने इतना असान नहीं है, अगर आप राग भीम पलासी में शुद्धनी का प्रयोग करते हो, तो उसके लिए बहुत कहते हैं कि एकदम तयारी चाहिए, हर कोई नहीं कर सकता, ठीक है, तो शुद्धनी का प्रयोग किया जाए, तो राग मारवा की छाया अगर जाएं, एक बात ध्यान रखें सभी लोग की राग से प्रशना है, ताल से प्रशना है, इतने प्रशन कर लेंगे हम लोग कि हमें जबान पर आ जाएंगी, एक चीजे बेफिकर रही है, ठीक है, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, मताईज जल्धी से क्या होगा, कौन सा किस राग की छाय आएगी बुढ इवनिंग गुड कर इब धसे क्या होगा बिलकुल बिलकुल क्या हो जाएगा इसका हुट्तर حो जाएगा पटदीम राग पटदीम की छाय आ कि अगर आ किस की जगह कोम लिगी जगह शुद्धनी का प्रयोग कर दो ठीक है देखे बहुत आसान है राग पटदीप में क्या होता है राग भीम पलासी में तो कोमली लगता है लेकिन राग पटदीप में क्या होता है राग पटदीप में शुद्धनी लगता है और अगर आप ये क्या है उत्तरांग वादी राग है क्या है ये उत्तरांग वाद कर दिया जाय मतलब की पत दीप को अगर हम भी हम पलासी को अ को उत्तरांगवादी बना दे और शुद्धनी का प्रयोग कर ले तो राग प्त दीप बन राग भीम पलासी का समप्रकृती राग क्या है? राग भीम पलासी जैसा ही दूसरा राग पठदीप है, बागेश्वरी है, जोगिया है, जिंजोटी है इन में से कोई नहीं बताओ जल्दी से क्या होगा? फटा फट से उत्तर दो सभी लो जल्दी जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा? राग भीम पलासी का समप्रकृती राग क्या होगा? पठपठ से उत्तर दीजे जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? राग भीम पलासी का समप्रकृती राग क्या होगा? बी, बागेश्वरी फेरी गुड, जिन जोटी, गुड इवनिंग गौरफ, जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजे, एक तो मैं बार बार आप लोगों से कहती हूँ, भाईया मुझे मैडम मत बुलाया करिये, मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, बड़े हूँ या छोटे हूँ सभी लोग, कृपया मुझे दीदी ही बुलाये, मुझे बिलकुल पसंद नहीं है कि कोई मुझे मैडम बुलाये, बहुत अपनापन महसूस होता है, जब कोई दीदी बुलाता है तो है ना, चलिए, बताइए जल्दी से क्या होगा, बागेश्वरी होगा, बिलकुल ठीक, क्या हो जाएगा सही बागेश्वरी, अच्छा बागेश्वरी की कोई मुझे छोटा खायल के बंदिश याद दिलाएगा, कोई भी बालक, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, बटाफट से, कोई याद दिला दे कि राग बागेश्वरी की छोटा खायल के बंदिश, क्या होगी, राग भीम पलासी के न्यास के स्वर क्या होंगे? सागा म सागा प, सागा प, सागा प नहीं या इन में से कोई नहीं बताए जल्दी से क्या होगा? कौन करत तोरी बिंती पिर्वा और कोई? इसके अलावा? माने ना माने मोरी बतिया नहीं एक, एक और है जो मिर को याद नहीं आ रहा है बहुत ज़ादा प्रसिद्ध है बो पर दिमाग में नहीं आ रहा है, है न? वो, वो मैं नहीं देख पा रही हूँ ये तो मैंने सुना है कौन करत तोरी बिंती पिर्वा लेकिन एक और एक और बंदिश है जो बहुत प्रसिद है हाँ नहीं नहीं यह नहीं है यह नहीं है अमवा की डार भी नहीं है जो जस बंदिश की मैं बात करी हूँ बंदिश मुझे अभी तक दिखाई नहीं दी क्या हो जाएगा सही उत्तर जल्दी से बताईए नियास की स्वर क्या होंगे क्या हो जाएंगे जल्दी से बताईए क्या होगा नए नए मुझे वो दिखी नहीं रहा है नहीं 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 दिख रहा है चलिए नजर आएगा तो मैं जरूर बताऊंगी क्या हो जाएगा राग भीम पलासी के न्यास के स्वर न्यास के स्वर हो जाएगे सा, ग, ग, होगा कोमल वा लगा ठीक है, मा और प, ये हो जाएगा सही उत्तर भी, क्योंकि इसमें गवर्नी कोमन लगते हैं, ठीक है, चलिए ना ना ना, वो भी नहीं है विलंबित तीन ताल का अन्य नाम क्या है, विलंबित तीन ताल को और किस नाम से जाने जाता है आडा चार ताल, चार ताल, सूल ताल, तिल वाडा ताल या फिर इन में से कोई नहीं बताए जल्दी से क्या हो जाएगा फटा फट से बताए क्या हो जाएगा नहीं ये भी नहीं है ये भी नहीं है नहीं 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 कोई बात नहीं जल्दी से बताईए क्या होगा नहीं ये भी नहीं है जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा डी तिलवाडा और कोई विलंबित तीन ताल किस नाम से जानी जाती है जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा विलंबित तीन ताल को जाना जाता है तिलवाडा ताल के नाम से ठीक है? किसके नाम से? तिलवाडा ताल के नाम से कितनी मात्राएं होती है इसमें? अगला प्रश्न इसी पर बनाया तो बताऊंगी नहीं अभी तिलवाडा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं 14, 15, 16, 18 बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा फटाफट से बताईए तिलवाडा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं 14, 15, 16, 18 फटाफट से बताईए क्या होगा उत्तर जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा फटा-फट से बताईए क्या हो जाएगा जल्दी से उत्तर दीजे क्या हो जाएगा तिलवाडा ताल में कितनी मात्रा है तिलवाडा ताल में हो जाएंगी आपकी सोला मात्रा कितनी मात्रा हो जाएंगी, 16 मात्रा, कितने विभाग, कितने विभाग हो जाएंगे, कितनी मात्राओं पर ताली होती है, तिलवाडा ताल में, कितनी मात्राओं पर ताली, 1513, 1613, 1512, 1514 या इन में से कोई नहीं, बताओ जिल्दी से क्या हो जाएगा, फटा-फट से बताइए की बात अंत में 10 मिनिट आप लोगों को दूंगी ठीक है बताइए जल्दी से क्या होगा जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा चार विभाग होते हैं कितने विभाग होते हैं इसमें विभाग होते हैं चार चार विभाग होते हैं बताईए जल्दी से कब कब ताली होगी फटाफट से बताईए एक पांच और तेरा पर ताली होगी कहां होगी एक पांच और तेरा पर ताली ठीक है क्या हो जाएगा एक पांच और तेरा पर ताली ठीक है और खाली कप पर होगा, तिलवाडा ताल में किस मात्रा पर खाली होता है, 9 पर, 9 और 4 पर, 9 और 5 पर, 9 और 11 पर, या इन में से कोई नहीं बताओ जल्दी से, 9 पर खाली, 9 और 4 पर खाली, 9 और 5 पर खाली, 9 और 11 पर खाली, इन में से कोई नहीं बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा फटा फट से बताईए सभी लोग तिलवाडा ताल में किन मात्राओं पर खाली होता है जल्दी से बताईए कोई भी बालक क्लास के बीच में अनर्गल प्रश्ण पूछ कर क्लास खराब न करे मेरी सभी से बिंती है कि सभी बालक कोशिश करें कि पहले पढ़ ले आपके सारे सवालों के उत्तर दूँगी लेकिन अन्त में पहले पढ़ाईए पहले पढ़ाई है उसके बाद ही कुछ और है ठीक है बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा किस पर होती है खाली देखे चार विभाग हैं कितने विभाग हैं चार विभाग हैं तो सीधी सी बात है तीन पर तो ताली हो गया तीन विभाग में क्या हो गई तीन विभाग में ताली तो एक ही विभाग में तो खाली होगी एक विभाग में क्या हो जाएगा तीन विभाग में ताली और एक विभाग में खाली एक विभाग में क्या हो जाएगा खाली तो एक ही विभाग होगा तो बाकी तीन तो हो नहीं सकते केवल एक ही बचा नो, नो पर खाली ठीक है न, समझ में आ रहे हैं मेरी बाद देखिए, खाली ताली को पहचानना बहुत मुश्किल काम नहीं, यह बहुत असान है कैसे, तिलवाडा ताल में चार विभाग, हर विभाग में चार-चार मात रहें तीन विभाग में ताली आगी, तो एक ही विभाग तो बचा तो उसमें खाली हो जाएगा ठीक है, बाकी सब जगह मैंने आप्शन में दो दो दिये हुए, केवल एक में दिया हुआ है, ठीक है और आज रात को 9 से 11, खा पी कर इत्मिनान से बैठियेगा, क्योंकि धेर प्रशन अच्छे से प्रशन कराऊंगी, थोड़े अलग तरह के प्रशनाज कराऊंगी, ठीक है जल्दी से बताएगे क्या हो जाएगा, तिलवाडा दाल में कितने विभाग? फटा-फट से चार विभाग, इसमें तो सोचना ही नहीं है, कितने विभाग? चार विभाग हो जाएगे, अगला प्रशन, आधुनिक समय में कोमल रे किस शुती पर स्थित है, कोमल रे की बात हो रही है, कोमल रे तो सभी लोग जानते हैं न, आधुनिक समय में कोमल रे किस शुती पर है तीसरी शुती, चौथी शुती, पाचवी शुती, इन में से कोई नहीं, हमें ये तो पता है 22 शुतियां, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस और ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उननिस, बीस, एक्किस और बाइस, हमे कितनी हो जाएंगी, चार, फिर उसके बाद पा की भी चार, फिर धा की तिस्तरी, तीन, और नी की दो, ऐसे करके शुतियां है, हमें पता है, आज के समय में, आधुनिक समय में क्या होता है, पहली शुति पर होता है स्वर, यानि के सा होगा यहां, रे होगा यहां, गा होग रे कहां होता है, तो कोमल रे देख़े, रे है पाच्वी पर, और सा है पहली पर, इसी के बीच में कहीं होगा, तो बिल्कुल बीच में क्या बैठ रहा है, बताई ए जल्दी से क्या हो जाएगा, पाच्वी पर तो शुद्ध रे हो गया 나, तो कोमल रे तो उससे पहले ही होगा उससे छोटा स्वर और सा से बड़ा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा सही उत्तर सही उत्तर हो जाएगा आपका तीसरी शृती पर होता है कोमल रे कहां होता है तीसरी शृती पर होता है कोमल रे तो सही उत्तर हो जाएगा ए, ठीक है? तीसरी शुती पर होता है, ध्यान रखना यहाँ पांचवी शुती पर हो रहा है आपका शुद्धरे, तीसरी शुती पर होगा कोमल सा और रे के बीच में होगा ठीक है? तो तीसरी पर माना जाता है चलिए आगे चलते हैं आधुरिक टीवर्मा के शुती पर अवस्थित है हमें मा तो पता है मा कौन सी शुती पर है मा देखिए यहां है यह रहा मा दसवी शुती पर शुद्ध मा कौन सी शुती पर अगर मैं शुद्ध मा की बात करूँ तो कौन सी शूती पर है? दसवी शूती तो तीवर्मा कब होगा? भाई तीवर्मा तो इससे आगे ही होगा ना? दस से आगे ही होगा, ठीक है? कैसे पता करेंगे? शिवा जी मैंने बहुत सारी चीजे पहले कराई हुई है क्लास में आप पुरानी क्लास देखेंगे तो आपकी काफी सारी चीजे क्लियर होंगे, ठीक है? बस यही है कि आप लोग पढ़ने पर ध्यान नहीं देते हैं थोड़ा ध्यान देंगे तो बहुत जल्दी से हो जाएंगे सारी चीजे ठीक है? बताई जल्दी से क्या होगा? आधुनिक तिव्र मा कि शुती पर है? बारवी पर तो नहीं हो सकता तेरवी पर दसवी पर तो नहीं हो सकता सौरी क्योंकि दसवी पर तो शुद्ध मा है इस पर क्या है? शुद्ध मा है तो या तो बारवी पर होगा या तेरवी पर होगा? कौन सी पर होगा, देखो मा के बाद आता है पा, पा की है चार शुतियां, ठीक है, तो अब देखो, 10 पर क्या है, 10 पर है मा, फिर 11, 12, 13, फिर आएगा 14, फिर 15, फिर 16, फिर 17, अब ध्यान दो जरा, पुराने पर ध्यान दो, यहां देखो, पा किस पर है, 14 पर है, यानि कि 10 से 14 के बीच में 11, 12, 13 आ रहा है, तो सीधी सी बात है, कहां होना चाहिए, मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है, कहां होगा, बताइए जल्दी से, कहां होगा, 12 वी पर होगा, है न, कहां होगा, 12 वी पर, क्यूंकि, फिर 14 पर क्या है, पा है, और 10 पर क्या है, मा है, तो इसके इधर छोड़ो एक इधर बीच में तो आया मां ठीक है समझ रहें तो बारवी पर हो जाएगा चलिए बहुत बढ़िया रविशन कर जी आपका स्वागत है जल्दी से बताए क्या हो जाएगा नहीं श्वेता अगर आप क्लासिस रेगुलर करते हैं तो भूकलेने की जरुरत नहीं आपको ठीक है सब्सक्राइब आपको यह ठीक है, UP में आया हुआ प्रशन है, TGT PGT दोनों में, क्या हो जाएगा, पटाफट से उत्तर दीजे क्या होगा, क्या हो जाएगा, तीन सब्तक होते हैं, देखिए ऐसा नहीं है कि सब्तक तीन से जादा नहीं हो सकते, सब्तक तो कितने भी हो सकते हैं, सब्तक तो कितने भी हो घूनता है मंद्र सब्तक, मध्य सब्तक और तार सब्तक, ये तीन सब्तक मुख्य होते हैं, सामानने तोर पर तो बेस माना जाता है मध्य सब्तक को, इससे नीचे जाएं तो मंद्र और उपर जाएं तो तार, तार के भी सारे स्वर और मंद्र के भी सारे स्वर गायक बोल नही प्रश्न एक प्रकार का कन जिसमें तीन स्वरों के दृत प्रयोक के द्वारा अर्ध वृत्ति बनाते हैं वो क्या कहलाता है कन खटका मुरकी मींड बताई जल्दी से क्या हो जाएगा बिल्कुल जल्दी से बताई है क्या हो जाएगा पड़ा वट सुत्तर जीजे हाँ बिल्कुल शुभम वही क्लास रही कि बेफिकर रहो ठीक है क्लास में कोई परिवर्ता नहीं आएगा आपने जॉइन कर लिए तो आप मेरे उपर छोड़ दो ठीक है गलती से अगर जॉइन हो भी गया तो कोई दिक्कत नहीं है वो मेरे उपर छोड़ दो मैं हूँ ना तो बस इतना काफी है जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर और बीच बीच में परिशान मत हो ये सबसे जरूरी चीज है अभी यहाँ ठीक है? पहले तैयारी जरूरी है बागी सब बाते बाद में क्या हो जाएगा सही उत्तर? एक प्रकार का कंड जिसमें तीन स्वरों के दृत प्रयोग से अर्धवृत्ति बनाते हैं क्या कहलाता है? जल्दी से बताइए D.C. बहुत बढ़िया चलिए उत्तर देख लें क्या हो जाएगा सही उत्तर सही उत्तर हो जाएगा मुर्की क्या हो जाएगा सही उत्तर मुर्की खटका, मुर्की, मींड अलग-अलग होते हैं मुर्की को लिखते कैसे हैं जैसे मान लिजे मैंने लिखा धा और मुझे मुर्की लिखनी है जैसे की मा, प, और फिर ध, ऐसे करके लिखेंगे, ठीक है, ऐसे करके लिखा जाता है मुर्की को, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन देखो, सद्राग चंद्रोदय, राग मंजरी, राग माला और नर्तन निर्ने के लेखक कौन है, आपके सामने किताबों के नाम ल नहीं, बताए जल्दी से क्या हो जाएगा प्रशन, पड़ा फट से बताए सभी लोग, सद्राग चंद्रोदय, राग मंजरी, राग माला, नर्तन निर्ने, इन चारों अलग अलग जो आपको चारों ये किताबे दिख रही हैं, इन किताबों के रचैता कौन है, बताए जल फटाफट से बताए क्या होगा, बी, अधिकतर का उत्तर भी ही है, क्या होगा सही उत्तर, पुंडरीक विठ्थल, किसने लिखी है ये किताबे, पुंडरीक विठ्थल ने ये किताबे लिखी है, ठीक है, याद रखना है सभी को, किसने लिखी है किताबे, पुंडरीक ठीक है चलिए अगले प्रश्ण पर आते हैं अगला प्रशण देखिये निमलेकित में से असुमेलित का चैन करिये जो अलग हो उसका चैन करना है ठीक है जल्दी से बताइए दैन्य, स्तुती, वायराग्या, नामकीरतन इनमें से कोई नहीं इन चारों में से जो अलग हो जो जिसमें विभेद हो वो अलग करना है बताओ क्या हो जाएगा प्रशन का उत्तर दो जल्दी से सभी लो फटावट से बताईए इन में से सुमेलित का चैन करिए कंचन अभी क्लास शुरू नहीं हुई है बच्चे क्लास शुरू हो जाएगी तो आपको दिखेगी ठीक है चलो बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा दस तारीक से क्लास शुरू हो रही है आपको दस तक वेट करना है ठीक बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा जल्दी से बताईए सभी लोग क्या होगा बहुत बढ़िया क्या हो जाएगा उत्तर? दैन्यस्तुति, वैराग्य और नामकीर्तन क्या होगा सही उत्तर? देखो इसमें कुछ चीजें और हैं जैसे कि लीला चेतावनी लीला, चेतावनी, वैराग्यस्तुति है न, विनय वेदान्त क्या है? विनय वेदान्त और क्या होगे? आपका दैन्य है न, ये सारे क्या हो जाएंगे? हां रिशिकेश, सारी चीजे स्टाट होंगे बेफिक्र रही है, है न? चलिए, इसके अलावा विनय वेदान्त, चेतावनी, लीला, नामकीर्तन, वैराग्यस्तुति, दैनी जितने भी आप देख रहे हैं, ये गे ये रचनाए हैं, क्या है ये सभी? गे ये रचनाए हैं ये किसकी रचनाए हैं? ये तुलसी दास जी की रचनाए हैं किसकी रचनाए हैं ये सभी? तुलसी दास जवारा रचनाए हैं और ये सारी रचनाए गे हैं मतलब स्वरबध हैं कैसी रचनाए हैं ये स्वरबध रचनाए हैं जो गे होती हैं उन्हें स्वरबध कहा जाता है ठीक है मतलब जिनके साथ स्वर दिये गए हो जिनें गाया जा सकता है ठीक है ये हो जाएगा राख परिचे के लिए do something जी अगर आप राग परिशे पढ़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल परचेस करनी पढ़ेंगी, चारो भाग, अगर ऐसा लग रहा है कि राग परिशे क्यों खरीदना है, तो देखी, राग परिशे तुम्हें संपूर्ण कराऊंगी ही, तो आपको अलग से खरीदने की क्या ही ज़रूरत है, जो बच्चे बैज जॉइन कर चुके हैं, वो कोई किताब ना खरीदें, जितना मैं कराऊंगी केवाल उतने पर धिहान दें, ठीक है, उतना ही काफी है, आपको अलग से कुछ भी पढ़ने, गाने योग्य, क्या हो जाएगा, गाने योग्य, चलिए, तो दैन्य, स्तुती, वैराग्य, नामकीर्तन, लीला, चेतावनी, विनय वेदांत, ये सारी की सारी गाने योग्य रचनाए हैं, स्वर्बध रचनाए हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये सारी की सारी आपकी तुलसी दास जी की रचनाए हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इन में से कोई नहीं और सुमेलित कोई है यह नहीं सारी रचनाए एक ही इंसान की हैं ठीक है चलिए अगला प्रश्ण संगीत पारिजात ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किसने किया फेर से ध्यान से प्रश्ण सुनिये मैंने क्या कहा संगीत पारिजात ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किसने किया दीनानात कालिंद राम प्रसाद सेन इन में से कोई नहीं एक से अधिक रवी शंकर जी आपने ध्यान से नहीं सुना मैंने कहा गेय का मतलब गाने योग जिसको गाया जा सकता है ठीक है? चलिए बताईए जल्दी से क्या होगा संगीत पारिजात ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किस ने किया? मुझे पता था आप सभी लोगों का उत्तर लगभग यही होगा खैर देखती हूँ कितने लोग उत्तर दे पाएंगे इसका जल्दी से पताईए क्या हो जाएगा? संगीत पारिजात ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किस ने किया? कालिंद, दीनानाथ, रामप्रसाद सेन, एक से अधिक, इन में से कोई नहीं जल्दी से पताईए क्या होगा? बिल्कुल कर दूंगी, आप बेफिक रहिए, फर्स पेपर के लिए भी, सेकंड पेपर के लिए भी, बच्चे बिल्कुल एंड तक वेट करिए पहले जरूरी है ये पढ़ना, बैच की बात बात में होगी, चिंता मत करो, एंड में करूंगी, अभी नहीं अभी पहले पढ़ने पर तुध्यान दो, तुम लोग इतना काहे परशान हो, सारी चीजों पर बात होगी, लेकिन पहले जरूरी बात ये तो पढ़लो जो है, ठीक है, जल्दी से बताईए क्या होगा, दीना नाथ, दीना नाथ ने संगीत पारिजात का पारसी में अनुवाद किया था, किसमें? पारसी में अनुवाद किया लेकिन हिंदी में संगीत पारिजात का अनुवाद किया कालिंद ने किसने किया कालिंद ने इन्होंने हिंदी में अनुवाद किया तो ये बात आपको याद रखनी है ये नई बात है आप लोगों को शायद नहीं पता होगा ठीक है, चलिए, सही उत्तर हो जाएगा इसका कालिंद अगले प्रश्न पर आते हैं मान Quandu Hal का आंशिक अनुवाद किसने किया मान Quandu Hal का आंशिक अनुवाद किसने किया कालिंद ने, फकीर उल्ला ने, तुलाजी राव ने, गुलाम रसूल ने या इनमे से कोई नहीं, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, हाँ, बिलकुल सन्रोज, सही कहा, तो तुम सब लोगों को क्या लग रहा है, सारी चीज़ आसान होंगी, आसान कैसे होंगी, हाँ, बिलकुल गौतम क्लास तो मिलें की, का है परिशान हो, तो जिस भी बच्चे से उत्तर दीजे क्या हो जाएगा, मान कौतुहल का आंशिक अनुवाद किस ने किया, कालिन, फकिर उल्ला, तुलाजी रा, गुलाम रसूल, इनमें से कोई नहीं, क्या हो जाएगा सही उत्तर, पड़ावर से उत्तर दो सभी लो, उत्तर में थोड़ी स्पीड दिखाईए, क्या होगा उत्तर, जल्दी से बताईए, मान कौतुहल का आंशिक अनुवाद, किस ने किया, जल्दी से बताईए, बिल्कुल सही, फकिर उल्ला नहीं किया था, मान कौतुहल का जो अनुवाद हुआ था, वो फकिर उल्ला जी के द्वारा ही हुआ, एक बात और ध्यान रख हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक है क्या हो जाएगा सही उत्तर बी अगले प्रश्न पर आईए मुरली प्रकाश तथा धुरुपद टीका आधि ग्रंथों की रचना किसने की मुरली प्रकाश और धुरुपद टीका इन दोनों की रचना भावभट नरहरी चक्रवर्ती श्री निवास तुला जी राव इन में से कोई नहीं दाईए जल्दी से क्या होगा रवी जी ऐसा नहीं होगा मतलब जितनी चीज़ें मिल पाई उन्हीं का अनुवाद हो थे जल्धी से बताईए हाँ बिल्कुल बिल्कुल जूले बेफिक हो वो मेरी हैडेक है आपलोग परिशान मत हो इतनी चोड़ी चोड़ी चीज के लिए ठीक है बताईए जल्दी से क्या होगा जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए जगदेव जी रोज तीन से चार पटाफट से उत्तर दीजे क्या हो जाएगा सबका स्लेवस पता चलेगा आप लोग हो रहे हैं पैनिक पैनिक बिल्कुल नहीं होना है आप मेरी टेबल पर जाईएगा वहां किसी से भी कईएगा जिते इंदर सर के पास मेरी मेरा चार्जर था वो दे देंगे सामने जिते इं वहीं पर जहां मैं बैठती हूँ मेरे सामने वाली टेबल पर सर बैठते हैं वो नीचे से आप निकाल लेजेगा चार्जर उसी में केबल लगा है गुरुकुल में नहीं बाहर लगा हुआ है ऐसे लगा हुआ है चलिए क्या हो जाएगा सही उत्तर जल्दी से बताईए बिल्कुल प्रिया वो हो चुका है बेफिक रही है वो हो चुका है ठीक है क्या हो जाएगा सही उत्तर इसका फड़ाबट से उत्तर दीजे भाव भटने लिखी है किसने लिखी है भाव भटने अनूप संगीत रतनाकर याद है क्या है अनूप संगीत रतनाकर अनूप संग और आपका ये जितनी भी रचना उपर लिखी है मुरली प्रकाश दुरुपद टीका ये किसने लिखी है ये सारी की सारी लिखी है भाव भटने किसने लिखी है भाव भटने इसके लावा अनूप संगीतांकुष कौन सी है अनूप संगीतांकुष अनूप संगी तांकुष ये सारी की सारी क्या हो जाएंगी सब उन्ही की किताबे हैं ठीक है एक किताब और है नश्टो दिष्ट प्रबोधक कौन सी है नश्टो दिष्ट प्रबोधक ये किताबे सभी किसकी है भाव भट जी की किताबे हैं ठीक है चलिए, हाँ, बिलकुल, अगला देखो, अगला प्रश्न है, संगीत दर्पन में कितने अध्याए हैं, पहले मुझे ये कौन बताएगा कि संगीत दर्पन लिखी किसने है, कमेंट बॉक्स में पहले जारा ये लिख करके बताओ, कि संगीत दर्पन लिखी किसने है, फटा-फ बंदित सोनिक का है परिशान हो रहे हुआ वाल को सब पढ़ाया जाएगा बेफिक्र रहो एक एक करके पूछओं वोस्क्राइब कुछ नहीं हore मैं सारी चीजden बताउंगी ठीक है बताईं जोरी से क्या होगा संगीत दरपन में कितने अध्याये हैं कितने अध्याय हैं, बताओ जल्दी से, संगीत दरपंड में कितने अध्याय हैं, दामोदर पंडित, किस ने लिखी है, बिलकुल दामोदर पंडित ने लिखी है, पंडित दामोदर भी कहते हैं दामोदर पंडित भी कहते हैं एक ही बात है कितने अध्याय हो जाएंगे साथ और कोई पांच छे और कोई छे ना परेशान मत हो विश्वास रखो आपको एक भी प्रश्न कठे नहीं लगेगा और मैं क्या कहूँ अपने मुख से ठीक है तो क्या हो जाएगा सही उत्तर छे अध्याय हैं कितने अध्याय हैं संगीत दरपन में छे अध्याय हैं ठीक है क्या हो जाएगा छे अध्याय हो जाएंगे अगले प्रश्न का उत्तर राग सर्व संग्रह की कि रचना किसने की राग सर्व संग्रह की रचना किसने की लोचन ने अहोबर ने सदारंग ने श्री निवास ने बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा फटाफट से उत्तर दो राग सर्व संग्रह की रचना किसने की जल्दी से बताओ फटाफट से राग सर्व संग्रह की रचन किसने की जल्दी से दो तर सभी लोग रोज कम से कम पचीस प्रश्ण होने चाहिए हमारे पचीस से कम प्रश्ण नहीं होंगे रोज ठीक है और आज रात को 9-11 मतलब 9-11 खाना पीना खा के आराम से बैठना समझ रहे हो ना एक मिनिट की भी देरी अगर किसी ने की तो समझो कि उसे पाप लगेगा बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा राग सर्व संग्रह की रचना किसने की बताओ जल्दी से लोचन ने की किसने की लोचन ने की राग सर्व संग्रह और दूसरी किताब इनकी क्या थी दूसरी थी राग तरंगिनी क्या थी राग तरंगिनी राग सर्व संग्रह और राग तरंगिनी दोनों लोचन की है ठीक है चलिए अगले प्रश्न पर अदारंग का वास्तविक नाम क्या था अदारंग का वास्तविक नाम क्या था नहीं मार नहीं पड़ेगी डांट पड़ेगी मार तो खेर मैं आप लोगों को क्या ही सकती हूँ हाँ लेकिन जबान की मार जरूर मार सकती हूँ और हाँ आप सभी से निवेधन कृपया कोई भी मुझे मैडम कहकर न पुकारे मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग मुझे दीदी कहते है मुझे सच में बहुत अच्छा लगता है और दीदी जो शब्द है वो भाव वाला शब्द है यह मैं सोचेगा कि छोटा और बड़ा बीच में आ जाए कभी-कभी ऐसा होता है कुछ लोग ऐसे हैं जिन लोगों को आपको किसी विशेश नाम से पुकारने का मन करेगा जलिए बताईए जल्दी से क्या होगा अदारंग का वास्तविक नाम नियामत खाँ, फिरोज खाँ, भूपत खाँ, मुहमद शाह यह इन में से कोई नहीं जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा नियामत खां को क्या कहते थे नियामत खां को तो भईया सदारं कहते थे क्या कहते थे सदारं मुहम्मद शाह को रंगीला कहा जाता था क्या कहा जाता था रंगीला ठीक है तो क्या हो जाएगा फटा फट से बताओ क्या हो जाएगा एक ही बचता है केवल अब केवल एक ही बचता है क्या अदारंग का वास्तविक नाम क्या था अदारंग का वास्तविक नाम था फिरोज खां ठीक है ये सही उत्तर हो जाएगा ठीक है चलिए अगले प्रश्ण प्रश्ण भूपत खां को क्या कहते थे, कौन बताएगा मुझे, भूपत खां आप लोगों के लिए छोड़ रही हूँ, ठीक है, चलिए, वेरी गुड, अगला प्रश्न, बंगाल टप्पा शैली का प्रवर्तक किसे कहा जाता है, देखें टप्पा तो आपको पता है, पंजाब अंका टप्पा होता है, बंगाल अंका टप्पा है, ठीक है, टप्पा शैली का प्रवर्तक किसे कहा जाता है, ये भी आप लोगों को पताऊना चाहिए, और बंगाल शैली के टप्पे का प्रवर्तक कौन है, उम्राव खां, राम निदीगूप्त, शामा सास्त्री, त्याग होगा मन रंग सबरंग अर रंग सारे रंग कराऊंगी चिंता मत करो आने दुसमें फड़ा वट से बताओ जल्दी से क्या होगा बंगाल टपा शैली का प्रवर्तक किसे कहा जाता है जन्नी जन्नी बताइए क्या हो जाएगा बिलकुल मिलेगा प्रभू प्रभू मिलेगा प्रभू मिलेगा बेफिक्र रहो सब मिलेगा ठीक है परिशान नहो जिसने महापैक लिया उसको सारी क्लासिज मिलेंगी काहे नहाप परिशान हम हैं तो काहे परिशान हो रहे हो क्लास आने तो दो दस तारीक आने तो दो वो ऐसे ही confusion तो देखिए होगा आपको पता है आपको क्या करना मुझे कहने की ज़रूत नहीं है ठीक है सब बताऊंगे विशाल सारे पिया और सारे रंग बताऊंगी बेफिक्र रहो जल्दी जल्दी बताइए फटा-फट से क्या होगा अचा नौ बजे क्या है रवीर नौ बजे मैं फिर बता रही हूं ध्यान से सुनो चीक चीक कर बता रही हूं नौ बजे आज रात नौ से ग्यारा पी-म मैराथन है आना है सभी को प्रश्न होंगे कल भी होगा कल रात भी होगा कल रात को यानि के शनिवार को भी होगा 9 से 11, मैरथन 100 questions की rapid fire होगी, ठीक है कल भी होगी, तो आप लोग आना मत भूलना ठीक है, कोई भी बच्चा लेट न करे चलिए, तो ये हो गया, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा राम निधी गुप्त, इसका सही उत्तर है, क्या है, राम निधी गुप्त, अब राम निधी गुप्त जी के बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ, ठीक है राम निधी गुप्त जी के बारे में थोड़ा सा जान लो, एक तो इनका जन्म कहा हुआ, चाम पता हुगली के पास में एक जगह है चाम पता हुगली जिले में पड़ता है ठीक है वहाँ इनका जन्म हुआ क्या हुआ वहाँ इनका जन्म हुआ था ठीक है इसके अलावा ये बहुत बड़े टपा गायक थे उच्छ कोटी के टपा गायक कौन राम निधी गुप्त ठीक है राम निधी गुप्त 1834 में इनका निधन हुआ था तो आज की क्लास तो थी यही तक अब बात आती है बहुत सारे बच्चे परिशान थे कैसे कोर्स जॉइन करें अब सुनिये सुबा शाम और रात का टाइमिंग क्या है क्रिश्णा जी तीन दिन लगातार आज गातार मेरतन ले रही हूं तीनो दिन आप लोगों को आना है दो दिन यानि के आज और कल तो होगी 9 से 11 रात को और रविवार वाले दिन होगी दुपहर के 1 बज़े से शाम के 5 बज़े तक 4 घंटे ठीक है और ये पेन जो है मैं केवल केवल आप ही लोगों के लिए ले रही है तो इस पेन का आप लोग सम्मान करिएगा सभी लोग आईएगा जरूर ठीक है महापैक प्ले स्टोर से मिलेगा या गूगल से मैं आभी बता दे रही हूँ अभी शेक चिंता मत करो ठीक है जल्दी से बताईए फटा-फट से क्या हो जाएगा यह और नहीं हो रहा है क्या हाँ ओपिन तो हो गया है यह कैसे होगा साइन अप अभी करना पड़ेगा हाँ मैं बता रही हूँ एप पर ही बता रही हूँ चिंता मत करिये एप पर ही बता रही हूँ कि आप एप पर कोर्स कैसे जॉइन कर सकते हैं सारे बच्चों को, देखे, अप से आप लोगों को फायदा है, ठीक है, एप पर आप लोगों को फायदा है तो बेफिकर रहिए, आप सोनी का, आपको पता है, आप को क्या करना है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आज का टॉपिक क्या रहेगा सन्रोध मिक्स रहेंगे आज और मिक्स में भी ना आज इतने वाले ऐसे वाले प्रश्ण होंगे कि मदा आ जाएगा आप लोगों को चीक है आज आईए आप करना तो है ही आही जाईए और क्या पीडिएफ कैसे दिखेगा रीमा उसके लिए आपको बिहार अड़ा 247 ऑफिशल टेलिग्राम चैनल है वहां देखिए का आप आपको रोज पीडिएफ मिलेगी ठीक है हर चोटे से चोटे सेशन की अगर कोई भी इंफर्मेटिव सेशन है उसकी पीडिएफ है तो आपको उसमें मिल जाएगी ठीक है रुपेश कनवर्ट हो गया है बेफिकर रही है उसके लिए आप चिंता मत करिए यह समझे कि एक तारीक जिस दिन एक तारीक आईगी 10 अक्ट संडे को एक्जाम है कंचन कोई बात नी बाद में आप देख लेना रिकॉर्डट देख लेना अगर एक्जाम है तो ठीक है चालू हो गया चलिए तो मैं थोड़ा सा बता दूँ कैसे आप लोग एप से परचेस करेंगे देखिए जैसे कि आप क्या करेंगे सबसे पहले जलो देखो यह लिखा उपर teaching इस पर click करना यहां से आप क्या करेंगे main menu पर जाएगे अरे ये मेन मेन्यु कहां चला गिया रहे बाबा वोम पर जाइए यहां से आप सेलेट कर लीजे कैसे सेलेक्ट होगा भाईया यह टीचिंग कैसे हटेगा यह तो बैंकिंग सेलेक्ट हो रखा है इसको कैसे हटाएं सेचिंग एग्जैम्स काहे हो नहीं दाय मैं बता रही हूं बाल को बस थोड़ा सा धहरे रखिए वही बता रही हूं कि कैसे आप लोग इसको जॉइन करेंगे यह क्या कर रहा है यह तदीवे क्यों चला है निट्वर्क नहीं है आप कैसे हटेगा यहां से बैंकिंग दिखा रहा है, UPSC दिखा रहा है स्टेट एक्जाम क्यों नहीं दिखा रहा है यहां भी नहीं दिख रहा है टीचिंग कैसे हटेगा वो नहीं समझा रहा है सेलेक्ट यूर एक्जाम UPSC डिफेंस PCS इसमें शो ही नहीं कर रहा है एक मिट एक मिट एक मिट क्या था वो था ना बैक टू मेल लिस्ट हाँ यह रहा मेल लिस्ट अब आएगी अब यह तो फैचिंग दिखा रहा है ना लगतर तब तक समझ नहीं आएगा बालकों को जब तक की बोर्ड दिख रहा है ज्यादा चमक रहा है बोर्ड भाई बोर्ड ज्यादा चमक रहा है कुछ करिए आपका इंटरनेट तो चल नहीं रहा चलिए मैं बच्चों को गूगल से बता दे रही हूँ क्या करूँ देखे गूगल से अभी जान लीजे कैसे होगा गूगल से मैं बता दे रही हूँ आप कैसे जॉइन करेंगे सबसे पहले गूगल पर सर्च करिएगा अड़र 247 ठीक है जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे पहला ही विकल्प आएगा इस पर क्लिक करिएगा ठीक है पहला ही विकल्प जैसे ही आएगा उसके बाद में All Courses पर जाईएगा, देखिए उपर लिखाएगा All Courses, यहाँ क्लिक करिएगा, इसमें देखिए Government Job Exams के बरावर में State Exam लिखाएगा, उस पर क्लिक करिएगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ऐसे Option खुल कर आएगा, अगर आप लोग 9-10 की तयारी कर रहे क्या करेंगे फिर आप, फिर आप जाएगे महापैक पर, ठीक है, यह देखिए बिहार महापैक लिखा हुआ है, मान लो जैसे कि मैंने 9-10 पर क्लिक के लिया, आपको 9-10 चीए, तो क्या होगा, यह देखिए, ऐसे आपके सामने विकल्प पाएंगे खुल के, यह रहे विकल यह महापैक देखने हैं, शिक्षक भरती का महापैक, इसमें 6-8, 9-10, 11-12, सारी चीजें इंक्लूड होंगी, ठीक है, यह मारेस एक्जाम के लिए में पेज पर, पीजीटी या टीजीटी, शताबदी मुदूली जी, आप पीजीटी ले लिजे, आपका यह मारेस भी हो जा देंगी, ठीक है, परिशान मत होना, अच्छा, टाइमिंग रहेगी, मेरी क्लास की 6-8, यानि के म्यूजिक की रोज, दो घंटे, और लगबख 100 क्लासे आपको केवल म्यूजिक की मिलेंगी, सारे सबजेक्ट इसमें इंक्लूड होंगे, जनरल पेपर के भी, और लेंग्व कोनि गुमे जारा, घूमे जारा, घूमे जारा या, क्या हो गया है इसे, क्या बताओं, क्या बताउं हाँ तो देखे ऐसे option खुल के आएगा यहाँ enter coupon code लिखा होगा यहाँ coupon code की बजाए आपको मेरा teaching code डालना है क्या होगा teaching code Y740 जैसे ही आप apply करेंगे आपके सामने दिख जाएगा अरे भाई यह क्या हुआ कुछ तो गडबड है दया कुछ तो गडबड है हाँ देखे यह दिखे आपको 1849 ठीक है यह 1849 आपको और कम पढ़ जाएंगे अगर आप इसको app से purchase करते है app से कुछ नहीं करना है आपको उपन हटाईएगा teaching code लगाईएगा Y740 और साथ में coin लगाईएगा coin तो आपको पता ही है कैसे लगाते है ठीक है तो coin लगाईएगा coin लगाकर आपको यह लगबग 1700 कुछ रुपे का पढ़ेगा ठीक है 1700 कुछ रुपे का पढ़ेगा आपको और आपको teaching code Y740 पता ही है यह मेरे से जुणने का तरीका है बागी आप सभी लोग समझदार है बहुत जादा कहने की जरूरत नहीं है हाँ यह जरूर है कि ध्यान रखना 10 तारीक मतलब 10 तारीक 10 से 20 शुरू 11 से गायब हो जाएगा तो फिर 11 के बाद में कुछ नहीं कर पाऊंगी ठीक है तो चलिए क्या हो जाएगा नहीं दिख पा रही है क्लास यह देखिए हाँ मैं एब पर बता रही हूँ कैसे होगा ठीक है एब पर ध्यान से देखिएगा हाँ यहाँ देखिए गौर्मेंट जॉब एक्जाम स्टेट एक्जाम पर क्लिक करिएगा बिहार पर क्लिक करिएगा तो बिहार आपके सामने खुल जाएगा यहाँ उपर feed लिखाओगा, study material लिखाओगा नीचे देखे चार option होंगे, home, community, my content और store store पर क्लिक करिएगा, जैसी यह store पर क्लिक करेंगे यह लिखा है, शिक्षक भरती 6-8 वी इसके बाद आगे चलिए, छटी, शिक्षक भरती 9-10 वी उसके नीचे 11-12, जैसे 9-10 का हमें बैची है तो 9-10 वी पर क्लिक करिए, ठीक है, जैसी यह आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ option ऐसा खुलेगा, देखे उपर ही आची म्यूजिक दिया है, 9-10 वाला, इस पर क्लिक करिए, यहां क्लिक करके जब आप जाएंगे तो देखे लिखा होगा, use coins, इस पर क्लिक करिए फिर उसके बाद में coupon code लगा है, इसको remove करिए, यहां offers available पर क्लिक करिए, available offers पर यहां enter coupon code लिखा होगा तो इसमें आपको coupon code की बज़ा है, teaching code डालना है, कितना? Y740, जैसे ही आप लोग Y740 पर क्लिक करेंगे, एक मिनट रुकेगा यहां जैसे ही आप Y740 डालेंगे, Y740 अरे क्या हो रहा ही? लग रहा है, दुबारा लगाना पड़ेगा आज तो बड़ी दिक्कत हुए न, आप लोगों को समझने में 9000 आरा है कम नहीं हो रहा है, रुको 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 बता रही हूं ठीक है? बता रही हूं कैसे करना है? यह क्या हो गया रहे बाबा? यही समस्या है यह क्या हो गया है? मैं बता ही नहीं पाई बुच्छो को पूरी प्रोसेस चलिए, आप लोगों ने इतना तो देखी लिया है कि कैसे आप लोग कूपन लगाएंगे बाकी मैंने आपको तरीका बता दिया है, कुछ करना नहीं है, उसके बाद बस क्लिक करना है आप सभी को रहना है, आप सभी को टाइमिंग बताई है, आप सभी लोगों को नमस्कार